नमस्कार दोस्तों, Karur Vysya बैंक के Q3 के रिजल्ट आ चुके हैं और दोस्तों ये सारे अमाउंट लैक्स में है और प्रीवियस ईयर का रिजल्ट यहाँ पर मेंशन है, प्रीवियस क्वार्टर यहाँ पर और इस Q3 का रिजल्ट यहाँ पर मेंशन है। तो दोस्तों ये एक बैंक है तो हमें फाइनेंस सेक्टर में हमेशा सबसे पहले इंटरेस्ट अर्न देखना होता है। तो ये फर्स्ट पॉइंट पे आपको दिखा इंटरेस्ट अर्न। तो प्रीवियस ईयर इस बैंक ने वन सेवेंटी थाउजेंड यानी कि वन लाख सेवेंटी थाउजेंड की इंटरेस्ट अर्न किया था, जो कि अब बढ़ के टू लाख थर्टीन थाउजेंड तक पहुँच चुका है, जो कि एक बहुत बढ़िया पॉइंट है यहाँ पर। और प्रीवियस क्वार्टर में देखें तो ये टू लाख के आसपास था। तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों केसेस में यहाँ पे इंक्रीज है। और ईयर ऑन ईयर देखें तो एक अच्छा खासा जंप है, लगभग बीस पच्चीस परसेंट के आसपास हमें ये अप्रोक्सीमेटली देखने को मिल रहा है, बीस तीस परसेंट, तो बढ़िया जंप है। और अगर हम नीचे इसमें टोटल इनकम देखें अभी तो जो पहले दो लाख के आसपास थी वो अब लगभग ढाई लाख के आसपास हो चुकी है टोटल इनकम। और दोस्तों प्रीवियस क्वार्टर में ये थी लगभग दो लाख तैंतीस हज़ार। दोस्तों ये सारे अमाउंट लैक्स में है, तो two lakh thirty three thousand five hundred ninety seven अगर आप इसको करोड़ में कन्वर्ट करोगे तो काफ़ी बढ़िया अमाउंट बनती है। तो दोस्तों नीचे एक्सपेंडिचर भी देख लेते हैं। तो इतना कमाने के लिए कंपनी ने जो खर्चे किए हैं पिछली बार किए थे एक लाख बत्तीस हज़ार के, जो कि अब बढ़ के एक लाख बयासी हज़ार हो चुके हैं, one lakh eighty two thousand. तो एक्सपेंस भी काफ़ी बढ़े यहाँ पर। और प्रीवियस क्वार्टर में ये वन लाख सेवेंटी थाउजेंड के अराउंड था। तो नीचे अगर हम ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखें बिफोर प्रोविजंस, तो ये अभी निकल के आ रहा है sixty seven thousand five hundred ninety lakh और प्रीवियस ईयर ये सिक्सटी एट थाउजेंड था। तो ईयर ऑन ईयर तो थोड़ी सी यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है हमें और प्रीवियस क्वार्टर के हिसाब से इंक्रीज़ है और ज़्यादा गैप तो नहीं है, ईयर ऑन ईयर थोड़ा ही बहुत है, तो आप स्टेबल भी कह सकते हो, लगभग बराबर ही है ईयर ऑन ईयर। और अगर हम प्रोविजंस देखें तो पिछली बार कंपनी ने प्रोविजंस ज़्यादा किए थे छत्तीस हज़ार चार सौ के, जो कि अब घट के सिर्फ पंद्रह हज़ार के आसपास आ चुके हैं। तो लगभग लगभग आप आधे के आसपास कह सकते हैं प्रोविजंस, जो कि एक बहुत अच्छी बात होती है किसी भी फाइनेंस सेक्टर में। जितने प्रोविजंस कम होंगे उतना कंपनी का प्रॉफिट इंक्रीज होता है। अगर हम नेट प्रॉफिट यहाँ पे देखें तो जो अट्ठाईस हज़ार नौ सौ था पिछली बार, वो इकतालीस हज़ार फोर्टी वन थाउजेंड हो चुका है और प्रीवियस क्वार्टर में था थर्टी सेवन थाउजेंड। तो ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर यहाँ पे एक अच्छी जंप है नेट प्रॉफिट में। तो दोस्तों ये थे कंपनी रिजल्ट। हालांकि अभी फिलहाल रिजल्ट तो बढ़िया है, एक बार शेयर मार्केट में कंपनी के शेयर प्राइस पे देख लेते हैं क्या रिएक्शन है आज के दिन। फिलहाल तो कंपनी का शेयर प्राइस 181 के अराउंड चल रहा है और जैसी ही कंपनी ने अपने रिजल्ट प्रेजेंट किए एकदम से शेयर में तेजी आ गई और लगभग सात परसेंट के आसपास अभी तेजी बनी हुई है। और अगर हम बात करें पाँच दिन में तो पाँच दिन में सवा तीन परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न और एक महीने में साढ़े दस परसेंट के पॉजिटिव रिटर्न दिए शेयर ने। और छः महीने की बात करें तो फोर्टी परसेंट के रिटर्न और एक साल में सिक्सटी सेवन परसेंट के रिटर्न और पाँच साल में पैसे लगभग डबल ही कर दिए इसने, तो बढ़िया रिटर्न दिया दोस्तों इसने। और अगर हम मैक्सिमम भी देखें तो लगभग ढाई हज़ार परसेंट के रिटर्न, तो बढ़िया है। लॉन्ग टर्म में तो ये कमा के दे ही रहा है, पर स्लो स्लो ही चलेगा ये। और अगर हम देखें पिछले दो तीन साल में इसने ज़्यादा बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। तो दोस्तों ये थे कंपनी के रिजल्ट। और अगर आप इसमें इन्वेस्ट करना चाहते हो तो पहले इसमें स्टडी कीजिए और तभी आप इन्वेस्ट करने की सोचना। तो दोस्तों ये थे कंपनी रिजल्ट और ऐसी और रिजल्ट और वीडियोज़ के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो।